हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल sandar math पर। आज के इस वीडियो में हम लोग ekik Niyam सीखने वाले हैं, जिसको इंग्लिश में कहते हैं Unitary Method. इसमें क्या होता है, इसमें आपका किसी भी वस्तु का, एक वस्तु का मूल्य दिया होता है और उससे ज़्यादा का पूछता है। जैसे कि पहला क्वेश्चन देखिए, इससे आपको समझ में आएगा। एक कलम का मूल्य पाँच रुपया है तो पच्चीस कलम का मूल्य ज्ञात करें। इसमें एक कलम का मूल्य दिया हुआ है और आपसे पच्चीस कलम का मूल्य पूछ रहा है। इस, इसको हम लोग ekik Niyam से निकालते हैं, यानी एक का मूल्य से अनेक का निकालते हैं। तो देखिए जो दिया है उसको लिखेंगे पहले। तो हम लोग का दिया क्या हुआ है, एक कलम का मूल्य, एक कलम का मूल्य हम लोग कितना दिया हुआ है, तो पाँच रुपया। इस तरीके से हम लोग लिखेंगे, पाँच रुपया हो गया। हम लोग को निकालना कितना का है, तो देखिए पच्चीस का। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे पच्चीस कलम का मूल्य। तो पच्चीस कलम का अगर मूल्य निकालना है हम लोग को, तो हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर लिखना है पच्चीस और एक कलम का मूल्य कितना है, तो पाँच। तो हम लोग गुना कर देंगे पाँच से। तो पच्चीस और पाँच से गुना करने से कितना आता है, तो देखिए यहाँ पे कर लेते हैं, पच्चीस को पाँच से गुना करना है, तो पाँच पच्चीस पच्चीस, दो आया हासिल, पाँच दूनी दस और दो बारह, यानी एक सौ पच्चीस आ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे एक सौ पच्चीस रुपये। यानी हम लोग को पता चल गया कि एक कलम का मूल्य अगर पाँच रुपया है तो पच्चीस कलम का मूल्य कितना हो जाएगा, पच्चीस गुना पाँच यानी एक सौ पच्चीस रुपये। इस तरह से निकालेंगे। चलिए दूसरा क्वेश्चन लेके समझते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए, एक किलोग्राम आलू का मूल्य पंद्रह रुपये है तो बीस किलोग्राम आलू का मूल्य ज्ञात करें। तो कैसे करेंगे, देखिए जो हम लोग का दिया है, यानी एक किलोग्राम का दिया है, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे एक किलोग्राम, एक किलोग्राम आलू का मूल्य कितना दिया हुआ है, तो ये दिया हुआ है पंद्रह रुपये। तो हम लोग लिखेंगे पंद्रह रुपये। चलिए हम लोग को निकालना कितना का है, तो बीस किलोग्राम का। तो यहाँ पे लिखेंगे बीस किलोग्राम आलू का मूल्य। तो बीस किलोग्राम आलू का मूल्य कितना हो जाएगा, तो बीस को गुना करेंगे पंद्रह से, बीस किलो का निकालना है और एक किलो का है पंद्रह, तो बीस और पंद्रह को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए पंद्रह दूनी तीस और एक ठो जीरो, यानी तीन सौ रुपये हो जाएगा। तो ये तीन सौ रुपये आ गया। चलिए दूसरा क्वेश्चन लेके समझते हैं। अब देखिए दूसरा टाइप का क्वेश्चन, इसमें क्या दिया हुआ देखिए, पंद्रह किताब का मूल्य तीन सौ रुपये है तो एक किताब का मूल्य ज्ञात करें। इसमें आपका ज़्यादा का मूल्य दिया हुआ है और आपका एक का पूछ रहा है, तो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले जो दिया हुआ है इसको लिखेंगे, यानी पंद्रह किताब का मूल्य दिया हुआ है हम लोग के पास, तो लिखेंगे पंद्रह किताब का मूल्य।
पंद्रह किताब का मूल्य कितना दिया हुआ है, तीन सौ रुपये। तो हम लोग लिखेंगे तीन सौ रुपये। और हम लोग को निकालना कितना का है, एक किताब का। तो एक किताब का मूल्य, एक किताब का मूल्य कितना हो जाएगा, देखिए तीन सौ रुपये है कितना किताब का, पंद्रह किताब का। तो हम लोग तीन सौ को भाग करेंगे पंद्रह से। जब हम लोग को एक का दिया हुआ था और ज़्यादा का निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, गुना करते हैं। और जब ज़्यादा का दिया हुआ है और एक का निकालना है तो हम लोग भाग करेंगे। तो चलिए हम लोग तीन सौ को पंद्रह से भाग करेंगे। तो देखिए पंद्रह दूनी तीस और एक जीरो, यानी बीस बार में आ जाएगा। पंद्रह बीस से तीन सौ आ जाएगा, यानी एक किताब का मूल्य हो जाएगा बीस रुपये। इस तरीके से निकल जाएगा। चलिए इस टाइप का और भी क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है बीस मुर्गी का मूल्य दो हज़ार चार सौ रुपये है, तो एक मुर्गी का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो चलिए इसमें वही करेंगे हम लोग। तो लिखेंगे बीस मुर्गी का मूल्य, बीस मुर्गी का मूल्य कितना है हम लोग के पास, तो दो हज़ार चार सौ रुपये है बीस मुर्गी का मूल्य। चलिए हम लोग को निकालना कितना का है, एक मुर्गी का। तो एक मुर्गी का मूल्य, एक मुर्गी का मूल्य कितना हो जाएगा, तो क्या करेंगे हम लोग, भाग करेंगे, यानी चौबीस सौ रुपये को बीस में भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और ये कितना में आएगा, दो एक कम दो, दो दूनी चार और दो जीरो जीरो, यानी एक सौ बीस रुपये आ जाएगा एक मुर्गी का। इस तरीके से बना लेंगे हम लोग। चलिए नेक्स्ट एक क्वेश्चन है कि एक दर्जन केले का मूल्य साठ रुपये है, तो एक केले का मूल्य क्या होगा, इसे आप कमेंट करके बताइएगा। और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।